जय श्री कृष्णा। दया धर्म का मूल है, पाप मूल अभिमान। तुलसी दया न छाड़िए जब लग घट में प्राण। सत्य, तप, दया और पवित्रता ये धर्म के चार चरण हैं। द्रौपदी दया की देवी है, क्षमाशील है और वह जानती है कि क्षमा के योग्य कौन है। यहाँ पाँच पुत्रों की हत्या करने वाले अश्वत्थामा को क्षमादान करने वाली द्रौपदी क्या कभी दुर्योधन को क्षमा कर सकती है? नहीं कर सकती, क्योंकि वो क्षमा के योग्य नहीं है। द्रौपदी और रामायण की सीता दोनों आर्य नारियों ने बहुत सहन किया है। फर्क सिर्फ इतना है कि एक ने बोल करके सहन किया और दूसरी ने मौन रह करके सहन किया। द्रौपदी बाचाल है, ज्यादा बोलती है, पर सीता मौन रहती है। मौन है सीता। एक कृष्णा है और दूसरी श्वेता है। द्रौपदी अग्नि से प्रकट हुई है और सीता धरती से प्रकट हुई है। इसलिए अग्नि सा दहकता द्रौपदी का व्यक्तित्व है। पृथ्वी सी सहनशीलता और मौन रहकर सहन करना ये सीता का गुण है, तितिक्षा है सीता में। एक को बरने के लिए अर्जुन को बाण चलाना पड़ा, मत्स्य भेदन करना पड़ा और दूसरे को बरने के लिए राम को धनुष तोड़ना पड़ा। द्रौपदी यदि मौन रहती तो महाभारत नहीं होता और सीता बोलती तो रामायण नहीं होता। द्रौपदी बाचाल बोलने से महाभारत हुआ, अंध के तो अंधे होते हैं। और आज द्रौपदी क्या कह रही है? मुच्यताम मुच्यतामेश, मुक्त करो इसको। द्रौपदी के निवेदन में धर्म है, न्याय है, करुणा है, निष्कपट वाक्य है, इसमें समत्व है। इसलिए धर्म रूप युधिष्ठिर ने अनुमोदन किया है। सत्य, तप, दया और पवित्रता ये धर्म के चार चरण हैं।
एक बार भगवान श्री कृष्ण से लक्ष्मी माँ लक्ष्मी माँ से कहा भगवान कृष्ण ने कि तुम एक बात बताओ लक्ष्मी जी, तुमने मेरा कभी कोई साथ नहीं दिया, इतना बड़ा युद्ध हुआ, बिल्कुल मेरा साथ नहीं दिया। तो लक्ष्मी जी बोली, स्वामी ये आप कैसे कह सकते हो? मैं तो आपको छोड़कर कहीं अकेले रह नहीं सकती, हमेशा आपका साथ देती हूँ, मैं आपके साथ ही तो थी। बोले, तुम तो मुझे कहीं दिखाई नहीं देती। बोले, मैं आपको दिखाई कैसे दे सकती थी प्रभु? अरे मैं तो कौरवों का अभिमान बढ़ा रही थी, इतना धन दे रही थी उनको कि उनका अभिमान बढ़ा रही थी। यदि मैं उनका अभिमान नहीं बढ़ाती तो क्या कभी आप कौरवों से जीत सकते थे? जय श्री कृष्ण।